यायावर साम्राज्य। बहुत ही रोचक विषय। और जब आप इस अध्याय के पहले आधे हिस्से को पढ़ेंगे तो किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं लगेगा। इतने उतार चढ़ाव, घटनाक्रम में इतना बदलाव, जिसे हम यू टर्न कहते हैं, वो जीवन शैली में पूरा परिवर्तन, एक छोटी सी घटना से बड़ा भारी बदलाव, और फिर अंत में होते होते विश्व का समझ लीजिए सबसे विशाल साम्राज्य एक व्यक्ति के द्वारा। ये इसकी कहानी है संक्षिप्त में। यायावर साम्राज्य, आप शीर्षक देखें तो ये स्वयं में विरोधाभासी शब्द लगते हैं दोनों, यायावर और साम्राज्य। यायावर साम्राज्य के पढ़ने के पूर्व हमने चार अध्याय किए हैं और जिसकी शुरुआत हुई थी समय की शुरुआत से। पहला अध्याय जो था आपको याद होगा, समय की शुरुआत से। फिर उसके बाद लेखन और शहरी जीवन की शुरुआत। उसके बाद फिर हमने दो साम्राज्य पढ़े, एक तो रोमन, बाइजेंटाइन, और उसके बाद इस्लाम धर्म का उदय। और उसके उदय के पीछे भी उनकी साम्राज्यवादी नीति या साम्राज्यवादी अपेक्षाओं की पूर्ति, इसका अध्ययन किया। तो समय की शुरुआत से लेकर हमने इस्लाम धर्म के उदय तक का क्रमवार घटनाक्रम समझा। अब यहाँ एक और साम्राज्य है और उसका नाम है यायावर साम्राज्य। और जैसा मैंने कहा, ये दोनों शब्द बड़े विरोधाभासी हैं, यायावर और साम्राज्य। या तो एक व्यक्ति यायावर होगा और या स्थायी होगा, और स्थायी है तभी तो साम्राज्य बना पाएगा। लेकिन यहाँ हम एक ऐसे साम्राज्य की बात कर रहे हैं जो यायावर प्रवृत्ति के लोगों के द्वारा स्थापित था। यायावर का अर्थ क्या है? उसकी थाह में जाएं तो उसका अर्थ है घुमंतु, भ्रमणशील, जो लगातार चलते रहते हैं। उनका कोई ठौर ठिकाना निश्चित नहीं रहता, वो बस चलते रहते हैं, जाते रहते हैं। रात हुई थक जाते हैं तो नदी नदी किनारे या जहाँ सुरक्षा है वहाँ पे रह जाते हैं। पूरा का पूरा कुनबा, एक परिवार नहीं, पूरा का पूरा कबीला।
पूरा का पूरा कुनबा चलता रहता। इसीलिए इनको घुमंतु प्रवृत्ति के कहते हैं। परिवारों का समूह है, समझ लीजिए, और परिवारों के समूह एक साथ दल के रूप में चलते चले जाते हैं। गंतव्य स्थल कुछ नहीं होता, दिशा भी कुछ निश्चित नहीं रहती, बस सुरक्षा और भोजन इसकी खोज में एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते हैं। यह हुआ घुमंतु यायावर। और दूसरी ओर साम्राज्य शब्द का क्या अर्थ है? जब हम साम्राज्य की बात करते हैं तो इसका मतलब क्या होता है? एक विशाल भौगोलिक क्षेत्र जिसकी अपनी सीमाएँ हों, ठीक, उसका अपना राजनीतिक संगठन हो, अर्थात राजा हो, उसके बाद दरबार हो, उसके बाद उसके मंत्री लोग हैं, और फिर जिलों में या तत्कालीन कस्बों में कार्य करने वाले अधिकारी हैं, तो एक पूरा राजनीतिक हायरार्की रहती है। तो भौगोलिक रूप से निश्चित सीमा हो तो इसका मतलब वो स्थायी हुए, और हम यायावर की बात कर रहे हैं। इसमें हम आगे और समझेंगे। फिलहाल हम ये जान लें कि साम्राज्य का अर्थ बृहत भूभाग जिसकी अपनी निश्चित सीमाएँ हैं, एक परिकृष्ट प्रशासन, राजा से लेके नीचे तक, गाँव तक एक हायरार्की होती है, और एक बहुत विशाल बृहत राजनीतिक संगठन होता है। राजनीतिक संगठन से तात्पर्य है उस काल में जिसकी हम बात कर रहे हैं, राजा, मंत्री, दरबारी, राजा के अपनी पूरी टीम, सेना आदि आदि आदि, क्षेत्रीय अधिकारी, क्षेत्रीय स्तर पर कर लेने वाले अधिकारी आदि आदि। तो एक और यायावर मतलब घुमंतु, भ्रमणशील और परिवारों के समूह। दूसरी ओर साम्राज्य का अर्थ है बृहत भौगोलिक क्षेत्र, राजनीतिक संगठन और परिष्कृत प्रशासन। साम्राज्य तभी होगा सफल जब प्रशासन तो हो लेकिन वो परिष्कृत हो, और परिष्कृत का अर्थ है सुचारू रूप से जो जिसका ढांचा हो। दोनों विरोधाभासी तो हुए, लेकिन फिर भी ये कहलाते हैं यायावर साम्राज्य। अध्याय का नाम है यायावर साम्राज्य। इस अध्याय में हम तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी के काल की घटना क्रम का अध्ययन करेंगे।
तेरहवीं, चौदहवीं शताब्दी के कालक्रम की घटना, यानी आज से लगभग 800 वर्ष पूर्व के घटनाक्रम का अध्ययन करेंगे। किसी क्षेत्र में, क्षेत्र के बारे में आगे फिर बात करेंगे। फिलहाल आप याद रखें, आज से लगभग 800 वर्ष पूर्व के घटनाक्रम 700 वर्ष पूर्व के घटनाक्रम का अध्ययन है। और मध्य एशिया, जिसमें चीन का हिस्सा आता है, मंगोलिया का वर्तमान आता है, रूस का कुछ हिस्सा आता है, ये मध्य एशियाई क्षेत्र की चर्चा करेंगे। इस नक्शे में जो आप देख रहे हैं, ये वर्तमान स्थिति है, कौन से देश कहाँ स्थित हैं। इन्हीं क्षेत्रों की सीमा रेखाएँ उस समय तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में डिफाइन की गई, परिभाषित की गई यायावर साम्राज्यवादियों द्वारा, और एक नया साम्राज्य सामने आता है। इस यायावर प्रवृत्ति की का बदलाव, यायावर प्रवृत्ति से साम्राज्यवादी प्रवृत्ति की ओर जो बदलाव है, वही हमारे इस अध्याय के अध्ययन का बिंदु है। उस बदलाव का दौर कैसा रहा, कितना संघर्षकारी रहा, क्या-क्या घटनाक्रम हुआ, इसका अध्ययन करेंगे। और इस बदलाव में जो केंद्र है वो है मंगोल। मंगोलों का संबंध भारत से भी बहुत रहा है। मुगल शब्द की संभवतः व्युत्पत्ति मंगोल से ही हुई, ऐसा कुछ इतिहासकारों का कहना है। तो उस हद तक भारत का भी संबंध इस मंगोल प्रजाति से रहा है जो उस क्षेत्र में रहती थी जिसे हम मंगोलिया कहते हैं, चीन कहते हैं, और ये यायावर प्रवृत्ति के थे, घुमंत थे। इनका निवास अस्थायी था और साम्राज्य तो स्थायी होता है। इस मंगोल प्रजाति का वह व्यक्ति जिसने ये पूरा परिवर्तन लाया और यायावर समाज को बदलकर एक उनका स्थायी साम्राज्य बनाया, उस व्यक्ति का नाम है चंगेज खान। आपने निश्चित रूप से नाम सुना होगा। और चंगेज खान का नाम जब हम सुनते हैं तो एक बड़े बहुत कठोर व्यक्ति की कल्पना दिमाग में आती है, और एक ऐसे व्यक्ति की जिसका बहुत बड़ा विशाल साम्राज्य रहा हो, कठोर, जो लोगों को मारने में नहीं हिचकता था, पूरी की पूरी आबादी को कत्ल करने में नहीं हिचकता था, ऐसा व्यक्ति चंगेज खान।
हम लोग कहते हैं ना कि वो तो चंगेज खान से कम नहीं है, अर्थात बर्बरता में किसी से कम नहीं है। चंगेज खान बर्बरता की मिसाल बना। हम आगे उस पर भी आएँगे, ये बर्बरता शब्द पर। फ़िलहाल हम जान लें कि चंगेज खान का जो सैनिक तंत्र था बड़ा भयंकर था, तबाही मचाने वाला था, प्रलयकारी था, और उसे लोगों को मौत के घाट उतरवाने में, उतारने में कोई हिचक नहीं होती थी। ये जो बदलाव आया यायावर प्रवृत्ति से साम्राज्यवादी प्रवृत्ति में, इसमें चंगेज खान की भूमिका और उसकी चंगेज खान की भूमिका में सफलता का कारण उसकी ये भयंकर सैनिक तंत्र प्रणाली और शासन, उसका प्रशासन, दोनों में वो बड़ा सख्त रहा, प्रशासनिक मामले में भी और सैनिक तंत्र के मामले में। और यही दो चीज़ें उसकी सफलता का कारण बनी, जहाँ चंगेज खान एक बहुत छोटे कस्बे से निकलते हुए दुनिया भर के संघर्ष को झेलते हुए बहुत बड़ा साम्राज्य स्थापित कर पाता है। ये तो थोड़ी सी आपको पृष्ठभूमि केवल इसलिए बताई गई कि आप समझ जाएँ हम किस काल की बात कर रहे हैं। तेरह चौदहवीं शताब्दी, मध्य एशिया और चंगेज खान। चंगेज खान या यायावर साम्राज्य को लेकर इतिहास की जानकारी कहाँ से है, इसको लेकर भी बड़े विवाद हैं। हमने इसके पहले जो अध्याय पढ़े, जिसमें रोमन साम्राज्य पढ़ा, बाइजेंटाइन, इस्लाम, ये सब में हमारे पास भरपूर दस्तावेज, लिखित जानकारियाँ बहुत मिली, जो तत्कालीन समाज में लोगों ने लिखी थी, रोमन साम्राज्य में भी और इस्लाम में भी। पुस्तकों का अपार भंडार, वास्तुकला के अपार भंडार, स्थापत्य कला का अपार भंडार, इन सबसे हमें रोमन साम्राज्य और मुस्लिम धर्म, इस्लाम धर्म की स्थापना और इसके विस्तार की बहुत पर्याप्त जानकारी मिल जाती है। तो वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। और मात्र जानकारी ही नहीं मिलती, बल्कि उसे हम क्रॉस चेक भी करके सुनिश्चित कर चुके हैं कि जो जानकारियाँ हमारे पास इतिहास में दर्ज हैं, रोम और बाइजेंटाइन और आ, इस्लाम धर्म के विस्तार के संबंध में, वो सही है, का कथानक सही है, घटनाक्रम सही है। लेकिन यायावर साम्राज्य के मामले में बात दूसरी है। यायावर साम्राज्य के प्रारंभिक इतिहास को जानने के जो स्रोत हैं, आखिर हमें कहाँ से जानकारी मिलती है, सवाल ये उठता है ना।
उन स्रोतों को पहले तो हम दो भागों में बांट लें। दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला वो जिसे हम कहेंगे या उनको दो अवधारणाएँ हम कहेंगे। स्रोतों को दो अवधारणाओं में बांटा जा सकता है। पहली अवधारणा उनके द्वारा जो कुछ ऐसे लोगों के द्वारा जो मंगोलिया के स्थायी निवासी थे, मंगोलिया के शरणार्थी थे अलग अलग क्षेत्रों से आके वहाँ बस गए थे, रहने लगे थे, शरण में आ गए थे। कबीले के मुखियाओं ने जिनको अपने में आत्मसात करने की अनुमति दे दी थी, ऐसे लोगों के द्वारा कुछ कुछ लिखा गया है, लिखा तो कुछ कुछ जानकारियाँ मिलती हैं। यानी एक अवधारणा उन लोगों के द्वारा मंगोलों के बारे में, इतिहास संबंधी एक जानकारी उन स्रोत से जिसके पीछे किनका हाथ है, जो लोग मंगोलिया के स्थायी निवासी थे या शरणार्थी थे, अर्थात राजा या दरबार की शरण में थे, उसके मातहत थे। और इसमें कौन लोग थे? यदि शरणार्थियों की बात करें या मंगोलिया के निवासियों की, तो बौद्ध थे, कन्फ्यूशियसवादी थे। कन्फ्यूशियसवादी अर्थात कन्फ्यूशियस एक बहुत बड़ा दार्शनिक हुआ करता था, उसके जो अनुयायी थे वो कन्फ्यूशियसवादी कहलाते हैं। ये शब्द आप पहली बार पढ़ रहे हैं इस कक्षा में कम से कम, तो याद रखें कन्फ्यूशियस ये चीन का एक बहुत बड़े धर्म का मुखिया था। तो कन्फ्यूशियसवादी, बौद्ध धर्म के अनुयायी, ऐसे कुछ तुर्की से लोग आ गए थे, कुछ मुसलमान भी थे और तो और कुछ यहूदी भी थे। इन विभिन्न तबकों के लोग जो बाहर से आकर किन्हीं कारणों से उस क्षेत्र में बस गए थे, उनके द्वारा कुछ ऐतिहासिक स्रोत के रूप में कुछ जानकारी छोड़ी गई है। और ये जानकारियां, ये अवधारणाएं उनके द्वारा जो बातें लिखी गई हैं, कही गई हैं, इसे हम एक अवधारणा माने। इन लोगों के अवधारणा के पीछे ये बात आपको अच्छी तरह बैठा लेनी होगी कि चूंकि ये लोग स्थायी निवासी थे, शरणार्थी थे, वहाँ के कबीले के मुखिया और राजाओं के मातहत थे, इन लोगों ने जो भी लिखा है या जो भी जानकारी दी है वो बड़ी सहानुभूति पूर्वक उसमें विवरण है। यानी एक तरीके से वे लोग प्रशंसा ही करते हैं, बड़े प्रशस्ति परक हैं। ऐसा लगता है कि कहीं कहीं खुशामद करने की आ, कला दिखाई देती है, क्योंकि ये लोग चूँकि वहाँ रह रहे हैं, बस रहे हैं, उनकी शरण में हैं, उनकी छत्र छाया में हैं मंगोलिया के अंदर, तो निश्चित रूप से वो नहीं चाहते थे कि ऐसा कुछ लिखें या कहें जिससे कि मुखिया लोग नाराज हो जाएं। तो एक तरीके से गुणगान रूपी लेखन इनका है। ये हुई एक अवधारणा। अब इसमें कौन कौन लोग थे, मैंने शरणार्थियों के रूप में बता दिया, तुर्की, कन्फ्यूशियसवादी, मुसलमान, बौद्ध और यहूदी, इन लोगों की संख्या थी। और स्थायी निवासी मंगोलिया के तो थे ही। अब दूसरी अवधारणा कौन सी है? दूसरी अवधारणा उन लोगों की जो बाहर के थे, गैर मंगोलियन, बाहर के थे। बाहर रहते हुए उन्होंने जो सुना था, देखा था, उसका विवरण जिन्होंने किया है। ये लोग चूंकि बाहर थे, किसी तरह की के दबाव में नहीं थे, अपना मंतव्य बनाने के लिए स्वतंत्र थे, अपनी सोच बनाने के लिए स्वतंत्र थे, इनकी अवधारणा जो है वो पूर्वाग्रह से ग्रसित दिखाई देती है। अर्थात इन्होंने जो सुना, जैसा लोगों ने बताया, उससे इन लोगों के मन में जो गैर मंगोलियन थे, मंगोलिया के बाहर के लोग थे, एक कुछ धारणा बन गई थी कि मंगोलिया के लोग बड़े हीन समाज के होते हैं, वहाँ के लोग एक तरीके से बर्बर जाति के लोग हैं, बर्बर व्यवहार के लोग हैं, जाति तो नहीं, बर्बर व्यवहार करते हैं। बर्बर तो आप जानते हैं, इसके बारे में विस्तार से मैं और बताऊंगा आगे। अभी फिलहाल समझ लें, बड़े कठोर, बड़े हीन, कबायली प्रवृत्ति, एक जंगली व्यवहार, बड़े खूंखार, एक ऐसी सोच ये दूसरी अवधारणा के लोगों के मन में है और ऐसी सोच के साथ उन्होंने मंगोलियाई लोगों के बारे में लिखा है। इसीलिए कहा जाता है ये लोग पूर्वाग्रह से ग्रसित थे। और चूंकि ये लोग पूर्वाग्रह से ग्रसित थे, कमोबेश आप पाएंगे कि इनकी लेखनी में आलोचना ज़्यादा है, कड़ुआहट ज़्यादा है मंगोलियाई शासकों और मंगोलियाई समाज, राजनीतिक शैली के प्रति। तो इस प्रकार ये हो गई दो अवधारणाएं, एक मंगोलिया के अंदर रहने वाले लोगों की, चाहे वो स्थायी हों चाहे वहाँ के शरण लिए हों, और एक मंगोलिया के बाहर वाले लोगों की। बाहर वाले लोगों के बारे में मैंने बता दिया, पूर्वाग्रह से ग्रसित होने की समस्या थी इनकी, और इसलिए चाटुकारिता करने की व्यवस्था नहीं थी, स्वतंत्र थे तो लिख, जो लिखना है उसके लिए, और उसमें उन्होंने आ, ऐसा लिखा जिससे लगता है कि शायद उनकी नज़र में मंगोलियाई समाज हीन था, आ, बड़े कठोर व्यवहार वाले थे, बर्बर थे, हिंसात्मक थे, आदि आदि। ये तो हो गया स्रोतों का दो तरीके से विभाजन, एक ऐसा जिसमें प्रशस्तिकरण है और एक दूसरा जिसमें आ, हम पाते हैं कि पूर्वाग्रह से ग्रसित लोग हैं। एक ऐसा जो लोग वहाँ के निवासी थे और दूसरे स्रोत ऐसे जो संभवतः बाहर के लोग थे। ये प्रारंभिक इतिहास के संबंध में है। यदि हम थोड़ा मध्यकालीन इतिहास की बात करें, मंगोल के तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी के उस मध्यकाल को, जिसे हम कह सकते हैं परवर्ती इतिहास, ये परवर्ती इतिहास जानने के स्रोत क्या हैं? हम किन जरियों से, किन माध्यम से इनके इतिहास के बारे में थोड़ी बेहतर जानकारी जुटा पाए हैं, जिसके आधार पर हम आगे अध्ययन करने वाले हैं। इनको भी हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला, मंगकोल उन न्यूतोबियन, ये एक पुस्तक है, समझ लीजिए, मंगकोल उन न्यूतोबियन, न्यूतोबियन, ये याद रखेंगे, एक पुस्तक है। रही बात इस पुस्तक की, तो एक बहुत अच्छा सोर्स हो सकता था, बहुत अच्छा स्रोत हो सकता था मध्यकालीन इतिहास के अध्ययन के लिए। मध्यकालीन इतिहास के अध्ययन को हमने दो भागों में बांटा, जिसमें से एक ये पुस्तक है। पर दुर्भाग्य ऐसा कि यह स्रोत भी शंकाओं से घिरा हुआ है। क्यों? क्योंकि ये जो पुस्तक है ये दो भाषाओं में मिलती है, एक तो मंगोल भाषा में और एक चीनी भाषा में। मंगोल भाषा की पुस्तक में जो लिखा हुआ है, जो कथानक है, जो विवरण है पूरा, वो चीनी भाषा में उस लिखी गई उसी पुस्तक से बिल्कुल अलग है। दूसरे शब्दों में चीनी भाषा में जो लिखा गया है, मंगकोल उन न्यूतोबिन बियन, उसका कंटेंट मंगोल भाषा की पुस्तक से अलग है। तो दोनों में अलग अलग विवरण होने के कारण बहुत तरह की शंकाएँ होती हैं, समस्याएँ होती हैं, और कौन सी पुस्तक तथ्य से परे है ये स्पष्ट नहीं हो पाया है। पर यह बात तय है कि मध्यकालीन इतिहास के लिए एक स्रोत तो ये हुआ। अब दूसरा स्रोत क्या है? दूसरा स्रोत है मार्को पोलो का यात्रा विवरण। किसका? Marco Polo. मार्को पोलो वो व्यक्ति था जो इटली से आया था और चंगेज खान के दरबार में था, जिसने लंबी यात्रा की, कुछ समय तक वहाँ रहा और इतावली भाषा में उसने बहुत कुछ लिख छोड़ा है। मार्को पोलो ही था जिस जो ऐसा संभवतः पहला विदेशी जिसने इतनी लंबी यात्रा की और उसका परिणाम क्या निकला कि उसके बाद ऐसे बहुत से लोग विभिन्न देशों से निकले जिन्होंने लंबी यात्राएँ करके नए नए क्षेत्रों को खोजा, चाहे उसमें आप वास्को डिगामा को ले लें, कोलंबस को ले लें, मैगलन ले लें और भी कई लोग। उसकी शुरुआत ऐसे लंबी यात्राओं की शुरुआत, खोजी यात्राओं की शुरुआत का श्रेय मार्को पोलो को जाता है। और ये वही मार्को पोलो था जो मंगोलिया के दरबार में था, इटली से गया था। सोचिए कितनी लंबी यात्रा, आप नक्शे में देखिए, इटली से मंगोलिया की यात्रा किया आदमी, क्यों किया, क्या है, उस बड़ा रोचक विवरण उसने अपनी पुस्तक में लिखा है। लेकिन इस पुस्तक के साथ भी एक समय, ये राज दरबार का, मंगोल राज दरबार का आदमी था, तो अंदर से ही पूरी घटनाक्रम को काफी निकट से देखा था उसने, जाना था, उसका प्रत्यक्षदर्शी था। और इसलिए मार्को पोलो एक बहुत अहम स्रोत हो जाता है मंगोल काल की घटनाक्रम को समझने के लिए, तत्कालीन इतिहास और समाज को समझने के लिए। इसकी पुस्तक लिखी गई है इतावली में, इटालियन लैंग्वेज में। दुर्भाग्य से उसकी पुस्तक का लैटिन भाषा में भी अनुवाद है, समझिए, या अनुवाद तो नहीं कहेंगे, लैटिन भाषा में भी उसकी पुस्तक है। और जैसा कि मंगकोल उन न्यूबियन में विभिन्नता है, मंगोल भाषा और चीनी भाषा में लिखी गई पुस्तक में, ऐसे ही मार्को पोलो के इतावली और लैटिन भाषा के पुस्तक में भी भिन्नता है। और इसलिए संशय पैदा होता है इनके तथ्यों पर। इतिहास को समझना इन पुस्तकों के आधार पे थोड़ा कठिन हो जाता है, लेकिन सच्चाई तो है कि कुछ तो ये जानकारियाँ जरूर छोड़ते हैं, देते हैं। और इस प्रकार परवर्ती इतिहास को जानने के ये दो स्रोत बड़े अहम हो जाते हैं।
थोड़ा हम प्रारंभिक इतिहास की ओर जाएँ तो प्रारंभिक इतिहास के स्रोतों की जब हमने बात की तो ये तो समझ लिया कि जहाँ रोमन साम्राज्य, बाइजेंटाइन, मुस्लिम साम्राज्य में लेखन का बहुत विस्तार हुआ, लेखन कला का, लेखन शैली का, लेखन की आदत का, मंगोल लोग उस हद तक संभवतः अशिक्षित थे और उस हद तक अनभिज्ञ थे इतिहास के इन डॉक्यूमेंटेशन के संबंध में। इतिहास उनके लिए कोई मायने नहीं रखता था। और इसलिए भी प्रारंभिक और परवर्ती इतिहास का अध्ययन थोड़ा कठिन हो जाता है। मंगोलों ने इतिहास लेखन को बड़ा संक्षिप्त रखा, चाहे वो प्रारंभिक काल हो चाहे परवर्ती काल हो, बहुत संक्षिप्त। और परवर्ती काल में भी यदि हमको कुछ जानकारी है तो वो मूलतः मार्को पोलो, जो एक विदेशी था, इतावली था, उसकी पुस्तक से। तो इस प्रकार प्रारंभिक इतिहास के इतिवृत्त के बारे में हमने थोड़ा समझा। और ये जो इतिवृत्त है ये मूलतः इसे हम तवारिख कह सकते हैं। तवारिख अर्थात उस समय के लोगों के द्वारा लिखा गया, उस समय के लोगों के द्वारा, तत्कालीन लोगों के द्वारा लिखी गई जो बातें हैं तवारिख कहलाएंगे। हमने यात्रा वृत्तांत के बारे में भी समझा, जिसका इशारा मार्को पोलो की यात्रा वृत्तांत की ओर है, जिसको अभी हमने जाना। और तीसरी जो श्रेणी है मंगोल इतिहास को जानने के स्रोत की यदि बात करें तो इतिवृत्त, उसके बाद यात्रा वृत्तांत और अंत में है विविध दस्तावेज। विविध दस्तावेज के बारे में हम बाद में विस्तार से जानेंगे। इसमें कुछ अन्य तरीके की पुस्तकें और लेखन मिलते हैं जिससे हमें तत्कालीन इतिहास की, मंगोल इतिहास की तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी की जानकारी मिलती है। ये तो हो गई स्रोतों की बात। हमने शुरुआत की थी पृष्ठभूमि में यायावर साम्राज्य के शब्दों की जानकारी, तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी, मध्य एशिया का क्षेत्र और उसके बाद स्रोत और स्रोतों में विभिन्नता और उससे होने वाली दिक्कतें। ये भी जाना कि मंगोल लोग अशिक्षित माने गए, इसीलिए लेखन संबंधी इतिहास वृत्त बहुत कम है, बहुत ही कम है। उसकी तुलना में जैसा मैं फिर से कहूँ, रोम और मुस्लिम सभ्यता में तो लेखन संबंधी विवरण तो, वृतांत तो बहुत हैं।
उन सभ्यताओं के पूरे इतिहास की जानकारी हमें लेखनी से मिल जाती है, तत्कालीन लेखनी से। लेकिन यहाँ स्थिति, जहाँ तक यायावर साम्राज्य की बात है, वहाँ स्थिति बिल्कुल उल्टी है। अशिक्षित थे। उसके अलावा मैंने एक और शब्द का इस्तेमाल किया था और कहा था आपको बाद में बताऊँगा, और वह शब्द था बर्बर। और कहते कहते मैंने आपको कहा कि ये बर्बर जाति के थे। कई बार हम लोग कहते हैं आज भी कि बड़े बर्बर लोग हैं वो। यह शब्द आया वही चंगेज खान और मंगोल से ही। तो बर्बर शब्द की व्युत्पत्ति पर थोड़ा जाएँ। अंग्रेजी में जो ये शब्द है वह बारबेरियन, और उसके ठीक विपरीत यूनानी में वह शब्द है बारबरोस। तो बर्बर शब्द का अर्थ दो है, बारबेरियन अंग्रेजी में और बारबरोस यूनानी में। ये जो यूनानी लोग थे, इन्होंने बारबरोस शब्द का उपयोग किया तो यहाँ पे उनका अर्थ था, बारबरोस का अर्थ था उनके अनुसार गैर यूनानी लोग। आप यदि इस नक्शे को फिर से देखें तो यूनानी सभ्यता से सटी हुई मंगोलियन सभ्यता या यायावर साम्राज्य आता है। तो जो थोड़ा बहुत उनका संपर्क हो रहा था, उसमें यूनानी लोग इनको, गैर यूनानी व्यक्तियों को, जो संभवतः मंगोलिया और चीन के क्षेत्र के थे, उनको बारबरोस कहते थे। और बारबरोस से उनका तात्पर्य क्या था, क्या कहना चाहते थे, उनकी भाषा में बारबरोस का अर्थ क्या है? अस्पष्ट बोलने वाले लोग, अजीब सी आवाज करने वाले लोग। ये अजीब सी आवाज का मतलब भी थोड़ा समझ लें। अभी फीफा वर्ल्ड कप समाप्त हुआ, उसमें हमने आपने कमेंट्री देखी टेलीविज़न पर, और टेलीविज़न पर देखते हुए कमेंट्री भी चल रही थी, शोरगुल भी हो रहा था। आज से 25 साल पहले, 30 साल पहले जब टेलीविज़न उतना विस्तार नहीं हुआ था, तो हम लोग कमेंट्री सुनते थे, आपके पिताजी, हमारे पिताजी, रेडियो में। उस समय कुछ दिखाई तो देता नहीं था और रेडियो में बस आवाज़ आती थी। क्रिकेट की खासकर कमेंट्री सुनी जाती थी और लोग छः-छः घंटे तक रेडियो ट्रांजिस्टर को कान में लगाए रखते थे। जैसे आजकल आप लोग ब्लूटूथ और वो हेडफोन लगा के रखते हैं एक समय में। क्रिकेट मैचों के दौरान ये लगाया जाता था। और उस समय जो क्रिकेट में यदि कोई चौका, छक्का या रन मारा तो रेडियो में बड़े शोर होता था और कमेंटेटर की आवाज़ दब जाती थी। तो वो जो शोर एक होता था, उससे अंदाज लग जाता था कि क्या हुआ होगा। कमेंटेटर ने क्या बोला वो उतना स्पष्ट नहीं होता, भीड़ के अंदाज लग जाता था क्या। तो बड़बड़ बड़बड़ क्या क्या बोल रहे हैं, उससे एक अंदाज होता था, बड़बड़। और हम लोग बोलते हैं ना, क्या बड़बड़ कर रहे हो, बड़बड़ बड़बड़ करते रहते हो बहुत। तो एक बड़ी अजीब आवाज, भीड़ जैसी आवाज, जिसे हम बड़बड़ कहते हैं, वो गैर यूनानी व्यक्ति के लिए उन्होंने उसका उपयोग किया और उसको कहा बर्बर। देखिए कितनी बढ़िया व्युत्पत्ति है। गैर यूनानी व्यक्ति के लिए जिसकी भाषा अस्पष्ट थी, उन लोगों की नज़र में अस्पष्ट थी, क्योंकि गैर यूनानी अर्थात कौन? मंगोलियाई कबीलाई लोग यूनानियों की नज़र में। तो जिनकी, जो लोग गैर यूनानी थे, उनकी भाषा अस्पष्ट थी, उनकी आवाज़ में बड़बड़ बड़बड़ बहुत होता था, तो उन्होंने उसको बर्बर कहना शुरू कर दिया और वहीं से आए बारबरोस। ये हुआ यूनानी व्युत्पत्ति। अस्त अर्थात बर्बर मतलब वे व्यक्ति जो गैर यूनानी थे, अस्पष्ट बोलते थे और भीड़ जैसी आवाज करते थे। चौथा, डरपोक थे, क्योंकि ये लोग सीमा में आते थे जब पड़ोसी साम्राज्य की सीमा पे, तो कायर जैसा व्यवहार रहता था इनका। पिछड़े हुए थे बहुत, और इस क्षेत्र के लोग, रोम आदि के क्षेत्र के लोग पूरे सैनिक उससे लैस थे। आप याद रखिएगा, मैंने चंगेज खान के काल में बोला था बड़ा कठोर सैनिक शासन। अभी मैं चंगेज खान के काल की बात नहीं कर रहा हूं। चंगेज खान के काल के समय में चर्चा करते हुए मैंने कहा था कि सैनिक तंत्र बड़ा मजबूत था। मैं अभी चंगेज खान के काल की बात नहीं कर रहा हूं, चंगेज खान के बहुत पहले की बात कर रहा हूं। चंगेज खान के आने के बहुत पहले की बात कर रहा हूं, प्रारंभिक काल की बात। उस काल में ये लोग डरपोक थे, अस्पष्ट बोलते थे, भीड़ जैसी आवाज थी, डरपोक कायर थे और उनका खुद का अपना शासन नहीं था, आलसी भी थे। और तो और यूनानियों की नज़र में ये लोग असभ्य और हिंसक प्रवृत्ति के थे। तो ये आदतें जिसमें मिल जाएं उसे बर्बर कहा जाएगा।
ये आदतें जिसमें दिखाई दें उसे बर्बर कहा जाने लगा। और यदि आपको याद होगा तो हमने रोमन सभ्यता की जब बात की थी, उस अध्याय को पढ़ा था, रोमन सभ्यता का, बाइजेंटाइन सभ्यता का, तो उसमें कुछ जनजातियों की चर्चा की थी, जर्मन जनजातियां, उसमें ये प्रवृत्तियां दिखती थी, यानी अस्पष्ट आवाज, अस्पष्ट भाषा, कायर, डरपोक, शासन तंत्र की कोई जानकारी नहीं, आलसी, असभ्य, हिंसक। तो ये जो रोम के संदर्भ में जो हमने जर्मन जनजातियों की बात की थी, वे लोग भी बर्बर कहलाते थे इंग्लिश लैंग्वेज में। और ये जनजातियां यदि याद होगा तो तीन चार नाम सामने आते हैं अभी मुझे। एक गॉल जनजाति थी, एक फ्रैंक जनजाति थी, पश्चिमी यूरोप की बात कर रहा हूं, पश्चिमी क्षेत्र की यूरोप में, जर्मनी के पास गॉल, फ्रैंक, विसिगोथो, विश्वास है आप याद हो, आपको याद होगा, ये लोग भी बर्बर व्यवहार करते थे। उनके में भी यही विशेषताएं और लक्षण थे जो यूनानियों ने मंगोलियन में पाए, जिसका मैं जिक्र कर चुका हूं। बर्बर आज समानार्थी बन चुका है अत्यधिक हिंसात्मक प्रवृत्ति के लिए। बर्बर जानवर, बर्बर व्यवहार, हम कहते हैं ना पुलिस का व्यवहार बड़ा बर्बरतापूर्ण रहा, फलां फलां शिक्षक का व्यवहार बड़ा बर्बरतापूर्ण है, आदि आदि। तो अब आप समझ गए होंगे कि कैसे बर्बर शब्द का निकट का संबंध मंगोल वासियों से था और क्या प्रवृत्तियां उनमें थीं जिसे हम उनकी विशेषता कह सकते हैं और ऐसे लोगों को बर्बर कहा जाता है। और ये प्रवृत्तियां जिनमें पाई जाएं आज उन्हें भी बर्बर ही कहते हैं। लेकिन चरम में जिनमें हिंसात्मक प्रवृत्ति, कठोरता, कटुता चरम हो, तब बर्बर शब्द आता है। तो अब इसको जानने के बाद अब हम बढ़ते हैं अपने अगले पायदान पर।